Hello friends, welcome to my channel DreamTech Vision. तो आज हम जानेंगे कि किसी भी फोल्डर में सिक्योरिटी पासवर्ड कैसे लगाते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट किया हुआ है, उसको ओपन करते हैं। उसमें और एक फोल्डर बनाते हैं, न्यू पे जाके फोल्डर, और इसको सैंपल नाम लिख देते हैं। ये हो गया। तो इसी फोल्डर को हम सिक्योरिटी लगाते हैं। तो इसके लिए हमें राइट क्लिक प्रेस करते हैं और प्रॉपर्टीज़ को सिलेक्ट करते हैं। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद हम सिक्योरिटी को सिलेक्ट करते हैं और इधर एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपको एडिट को प्रेस करना है और वापस से एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट करना है। नीचे आपको टिक मार्क करने के ऑप्शन मिलेंगे, उसमें से आपको फुल कंट्रोल को टिक मार्क करना है। उसको सिलेक्ट करते ही बाकी सभी को ऑटोमेटिक टिक मार्क हो जाएगा। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। इधर ऐसा आएगा, इधर आपको यस प्रेस करना है और ओके को सिलेक्ट करना है। ये हो गया, इधर भी ओके करना है। अब जब आप इसे ओपन करोगे तो ये ओपन नहीं होगा। मैंने अभी इसे कंटिन्यू को प्रेस किया और इधर और एक आइकॉन शो हो रहा है। अभी आपको अगर वापस से लॉक निकालना है तो इधर सिक्योरिटी टैब को प्रेस कीजिए, इधर एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट कीजिए, एडिट को प्रेस कीजिए, वापस से एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट कीजिए और इधर से सभी टिक मार्क को निकाल दीजिए और अप्लाई पे क्लिक कीजिए और ओके प्रेस कीजिए। ओके, अभी जब आप इसे वापस से ओपन करोगे तो ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए, ये वही फोल्डर है जो मैंने बनाया था। ये देखिए, तो इस तरह से आप किसी भी फोल्डर को सिक्योरिटी पासवर्ड लगा सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। तो यह था मेरा आज का वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.